हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस channel R K civil services study point में। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं गुप्तकालीन सामाजिक आर्थिक राजनीतिक व्यवस्था के साथ साथ गुप्तकालीन महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ। साथ ही इसमें हम लोग देख लेंगे जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि गुप्तकाल की महत्वपूर्ण रचनाएँ, गुप्तकालीन स्थापत्य कला, और जैसे गुप्तकालीन मंदिरों से हमेशा प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, या गुप्तकालीन शासन व्यवस्था से रिलेटेड भी हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। तो महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ, उनके अर्थ, साथ ही हम देखेंगे इसमें गुप्तकालीन जो है जैसे गुप्त काल में स्त्रियों की क्या दशा थी, दास प्रथा थी या नहीं थी और कैसी स्थिति थी, तो ये सारी चीज़ें यहाँ से प्रश्न बन जाते हैं। इसके अलावा राजस्व व्यवस्था से रिलेटेड भी जो है प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखेंगे, आराम से देखेंगे, हर एक हर एक फैक्ट को अच्छे से समझेंगे, मतलब हर एक फैक्ट को याद कर लेना है क्योंकि कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये महत्वपूर्ण वीडियो। आप लास्ट तक बने रहिए क्योंकि देखिए इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग देख चुके हैं गुप्तकालीन महत्वपूर्ण शासक, उनकी जो है उनकी वंशावली, उनका जो क्रम से हम लोगों ने देखा, साथ ही हमने शासन व्यवस्था को भी समझा था। तो अगर आपने वीडियो वो नहीं देखा है तो उसको भी देख लीजिएगा। बाकी इतिहास की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप क्रम से सारे वीडियो चेक कर सकते हैं। इसके बाद हमारी ये तैयारी लगातार जारी रहेगी, आप लोग चैनल पर बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं महत्वपूर्ण वीडियो। देखिए, गुप्तकालीन राजस्व व्यवस्था से भी हमेशा प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि सिद्धांतता, भूमि पर किसका स्वामित्व था, तो सम्राट का ही स्वामित्व था, क्योंकि हमारे जो, जो गुप्त काल में हम देखते हैं कि केंद्रीकृत व्यवस्था है, राजा ही सर्वोच्च था और उस जो है सारी शक्तियाँ उसी में निहित थी और एक मतलब केंद्रीकृत सुदृढ़ व्यवस्था हमें देखने को मिलती है, आर्थिक स्थिति भी अच्छी देखने को मिलती है, आर्थिक संपन्नता देखने को मिलती है। साथ ही जैसे कि सोने के सिक्के, उसमें सोने की शुद्धता देखने को मिलती है, इससे पता चलता है कि आर्थिक स्थिति काफ़ी अच्छी थी। और सोने सोने के सिक्कों को क्या कहा जाता था, दीनार कहा जाता था। तो ये चीज़ें भी याद रखने वाली हैं। देखिए, भूमिकर संग्रह करने वाले अधिकारी क्या था, ध्रुवाधिकरण। तो ध्रुवाधिकरण कौन था, भूमि कर का जो संग्रह करता था अधिकारी था ध्रुवाधिकरण। साथ ही महाक्ष पटलिक और कर्णिक कौन थे, ये भू आलेखों को सुरक्षित रखते थे। तो ये याद रखना है, महाक्ष पटलिक और कर्णिक कौन थे, भू आलेखों को सुरक्षित रखते थे। न्यायाधिकरण कौन थे, तो न्यायाधिकरण जो था भूमि संबंधी विवादों का निपटारा करने वाले अधिकारी को जो था, तो भूमि संबंधी विवादों का निपटारा करते थे न्यायाधिकरण।
और उदरंग और भाग कर क्या थे? ये भूमि कर था। उदरंग एक प्रकार का स्थायी कर था, तो याद रखना है उदरंग, ये पूछ लिया जाता है। नगर से बाहर आने वाली वस्तुओं पर कर लगता था, भूतोबाय प्रत्यय कहा जाता था और सीमा कर भी लगता था जिसको शुल्क कहा जाता था और जो वसूलता था उसको सौलिक कहा जाता था। सामाजिक व्यवस्था की अगर बात कहें करें तो ये यहाँ जो थी सामाजिक व्यवस्था वर्ण व्यवस्था पर आधारित थी। यानी कि वारामिहिर ने इस बात का जिक्र किया है कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र के घर घर में क्रमशः पाँच, चार, तीन, दो कमरे होने चाहिए। यानी कि ब्राह्मण के घर में पाँच और वैश्य के जो है क्षत्रिय के चार, वैश्य के तीन और शूद्र के चार। तो यहाँ से पता लगता है कि वर्ण व्यवस्था थी। और जो है ब्राह्मण व्यवस्था, ब्राह्मण जो थे प्रतिष्ठित थे, लेकिन कुछ ब्राह्मणों ने अपना जातिगत पेशा छोड़कर, जातिगत पेशा जो छोड़ दिया था और व्यवसायिक वृत्ति को अपना लिया था। तो कुछ लोग व्यापार भी करते थे ब्राह्मण। और मृक्षकटिकम चारुदत्त नामक ब्राह्मण व्यापार कर में लगा हुआ बताया गया है मृक्षकटिकम में। और यज्ञबालक स्मृति में सर्वप्रथम कायस्थ नामक पदाधिकारियों का उल्लेख है। तो इस तरीके से फाहियान जो है अछूतों को चंडाल कहता है, जो नगर के बाहर रहते थे। तो फाहियान ने अछूतों को क्या कहा है? चांडाल कहा है। तो ये फैक्ट भी याद रख सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा हम देखते हैं कि अगर स्त्रियों की स्थिति की बात करें तो स्त्रियों की स्थिति जो थी इस काल में बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती, लेकिन मिली जुली थी। कहीं कहीं स्त्रियों की दशा अच्छी भी देखने को मिलती है, लेकिन अगर सही देखें तो अगर सही से देखें तो जैसे गुप्तकालीन समाज में स्त्रियों का स्थान गौण ही था। स्त्रियाँ जो थी व्यक्तिगत संपत्ति समझी जाती थी। बाल विवाह का भी प्रचलन था। पर्दा प्रथा केवल उच्च वर्ग में प्रचलित थी। सती प्रथा का प्रचलन था। तो ये चीज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्ट ये है कि यहाँ अगर सती प्रथा का उल्लेख मिल जाता है तो इसका मतलब है कि इस टाइम स्त्रियों की स्थिति बहुत सम्मानजनक नहीं थी, या ये कह सकते हैं कि जो समाज में पुरुष वर्ग ही हावी था। और गुप्त काल में वैश्यावृत्ति करने वाली स्त्रियों को गणिका कहा जाता था। और सती प्रथा का प्रथम उल्लेख ये पूछ लिया जाता है किस अभिलेख से मिलता है? एरड़। और ये किसका है अभिलेख? भानुगुप्त का है, ठीक है। तो ये गुप्तकालीन अभिलेख है जहाँ से हमें जानकारी मिलती है 510 ईस्वी में सती प्रथा का। तो गुप्त काल में वैश्यावृत्ति करने वाली स्त्रियों को गणिका कहा जाता था और कुट्टनी जो थी वृद्ध वैश्या को कहा जाता था। इसके अलावा अगर देखें तो दास प्रथा देखें तो गुप्त काल में नारद ने पंद्रह प्रकार के दासों का उल्लेख किया है। तो इसका मतलब है दास प्रथा थी गुप्त काल में। तो ये चीज़ हम सामाजिक व्यवस्था के बारे में जान चुके हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं।
देखिए, गुप्त काल में अगर साहित्य और विज्ञान की बात करें तो विज्ञान और साहित्य के क्षेत्र में हमें अभूत, अभूतपूर्व प्रगति देखने को मिलती है। बहुत सारी साहित्य की रचना हुई और विज्ञान के क्षेत्र में भी बहुत सारी रचनाएँ रची गईं। तो इसीलिए गुप्त काल को सांस्कृतिक समृद्धता के कारण ही गुप्त काल को स्वर्ण काल भी कहा जाता है। और चंद्रगुप्त विक्रम यानी चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम में बहुत सारे जो हैं काफ़ी विद्वान रहते थे, जिनको नवरत्न भी कहा गया। उन्होंने बहुत सारी रचनाएँ जैसे कि कालिदास आदि। तो हरिषेण हरिषेण भी एक दरबारी कवि थे समुद्रगुप्त के। इन्होंने प्रयाग प्रशस्ति लिखी है। वीरसेन साव, ये उदयगिरी गो, गुफालेख और वत्स भट्टी की है मंदसौर प्रशस्ति। तो यहाँ मिलान करने के लिए पूछ लिया जाता है, इसलिए याद रखिए, ठीक है। तो मंदसौर प्रशस्ति किसकी है? वत्स भट्टी की, यानी कि ये अभिलेख है। और कालिदास की जो तुलना है शेक्सपियर से की जाती है। तो प्रयाग प्रशस्ति किसकी है? हरिषेण। और उदयगिरी गुफालेख ये वीरसेन का है। मंदसौर प्रशस्ति वत्स भट्टी, ये कुमार गुप्त प्रथम के दरबारी कवि थे। और हरिषेण किसके थे? समुद्रगुप्त। तो ठीक है, तो ये चीज़ें हम लोगों को याद रखना है। रचनाएँ अगर देखें तो थोड़ा सा ये डिटेल में देख लेते हैं, फिर बाकी शॉर्ट में अभी एक टेबल है उसको भी आप लोग देख लेंगे। ये देखिए रचनाएँ, रघुवंशम ये महाकाव्य है, उन्नीस सर्गों में विभाजित इक्ष्वाकु वंश के राजाओं का वर्णन है और ये कालिदास का है। कुमार संभवम ये भी कालिदास का, मेघदूत ये भी कालिदास का है। और जो है ऋतु संहार ये कालिदास की प्रथम रचना है, छह ऋतुओं का वर्णन। मालविकाग्निमित्रम तो ये भी आप लोग देख लीजिए। विक्रमोर्वशीयम ये भी कालिदास का है। अभिज्ञान शकुंतलम आप लोग इसको चाहें तो इसकी डिटेल देख सकते हैं, ठीक है। और भारवी ये किरातार्जुनीयम का है। और शूद्रक ये मृच्छकटिकम ये, ठीक है, इसका अर्थ होता है मिट्टी की गाड़ी मृच्छकटिकम का। और चारुदत्त नामक ब्राह्मण और वसंत सेना नामक गणिका की प्रणय कथा है। नाटक से पता चलता है कि ब्राह्मण भी वाणिज्य में लगे थे, ठीक है। और शूद्रक ने प्रथम बार राज्य परिवार को छोड़कर मध्यम वर्ग को अपने नाटक का पात्र बनाया। विशाखदत्त के दो नाटक हैं, एक मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम, ठीक है। और चंद्रगोमिन चंद्र व्याकरण अमर सिंह का है, अमरकोश विष्णु शर्मा का पंचतंत्र। और जो है विज्ञान के अगर क्षेत्र की बात करें तो आर्यभट्ट, यहाँ ये पूछा जाता है, ठीक है। तो विज्ञान के क्षेत्र में आर्यभट्ट, आर्यभट्ट खगोलविद से रिलेटेड और इनकी रचना है आर्यभट्टियम, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो आर्यभट्टियम इनकी रचना है, खगोल जो खगोल विषय से रिलेटेड है। और इन्होंने ही सर्वप्रथम ये खोजा था कि पृथ्वी अपनी धुरी पर गोल घूमती है, तो ये आर्यभट्ट की ही देन है ये इस खोज के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ ये हम लोग देख चुके हैं रचना रचनाओं को, इसको शॉर्ट में देख लेते हैं एक टेबल के रूप में।
तो गुप्त काल की महत्वपूर्ण रचनाएँ जैसे ऋतु संहार, ये कालिदास की है, मेघदूत कालिदास की, यहाँ से प्रश्न बन जाते हैं तो आप लोग याद रखिए, ठीक है। कुमार संभव कालिदास, रघुवंश कालिदास की है, मालविकाग्निमित्रम कालिदास, अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास, विक्रमोर्वशीयम कालिदास, मुद्रा राक्षस ये विशाखदत्त की है, देवी चंद्रगुप्तम विशाखदत्त, काव्य दर्शन दंडिन की है, ये याद रखना है। काव्य दर्शन, काव्य दर्शन किसकी है? दंडिन। दस कुमार चरित भी दंडिन। स्वप्नवास दत्ता भास की है, चारुदत्ता भास की है, तो और अरुभंग भास की है, हर्षचरित बाणभट्ट और कादम्बरी भी बाणभट्ट की है, नागानंद हर्ष की है, प्रियदर्शिका हर्ष की है, रत्नावली हर्ष की है। ये रचनाएं तो बहुत ज़रूरी है, याद रख लेना है, ठीक है। नागान नागानंद, प्रियदर्शिका, रत्नावली ये तीनों हर्ष की हैं, ठीक है। और हर्षचरित और कादम्बरी बाण और किरातार्जुनीयम भारवी की है, रावणवध वत्सभट्टी, अमरकोश अमर सिंह की है, चंद्र व्याकरण चंद्रगोमी, विशुद्धिमग्ग बुद्ध बुद्ध घोष, बृहत संहिता बारह मिहिर की है, पंच सिद्धांतिका बारह मिहिर, ब्रह्मा सिद्धांत आर्यभट्ट की है। ये ये इम्पोर्टेंट है, आर्यभट्ट की रचना है आ, ब्रह्मा सिद्धांत, आर्यभट्टियम भी आर्यभट्ट की है। तो ये दोनों रचनाएं याद रखना है। यानी गुप्त काल जो है इतनी सारी महत्वपूर्ण रचनाएं गुप्त काल में ही रची गई, ये बहुत एक महत्वपूर्ण देन कही जा सकती है। और सूर्य सिद्धांत भी आर्यभट्ट की है, तो ब्रह्मा सिद्धांत आर्यभट्टियम, सूर्य सिद्धांत ये आर्यभट्ट की है। न्याय अवतार सिद्धसेन, पंचतंत्र विष्णु शर्मा, नीतिशास्त्र कामंदक, कामसूत्र वात्स्यायन, चरक संहिता चरक, मृक्षकटिकम सूत्रक और योगाचार असंग की है, ठीक है। तो योगाचार असंग की है और मृक्षकटिकम किसकी है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शूद्रक की है। तो ये सारी महत्वपूर्ण रचनाएं गुप्त काल की हैं, जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप लोग इनको रट डालिए। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ पर, स्थापत्य कला पर। और स्थापत्य में मंदिर बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं, या ये भी कह सकते हैं कि गुप्त काल से ही मंदिरों के निर्माण की शुरुआत होती है। तो चलिए देखते हैं स्थापत्य कला। देखिए, गुप्त काल में ही सर्वप्रथम मंदिर निर्माण शुरू हुआ। प्रारंभिक मंदिरों की छत जो थी सपाट होती थी, लेकिन परिवर्ती काल में जो है मंदिर जो है मंदिर के गर्भगृह के ऊपर शिखर बना जाने लगा। यानी पहले तो मंदिर की छत सपाट होती थी शुरुआत में, लेकिन परवर्ती काल में क्या था, मंदिर के गर्भगृह के ऊपर शिखर बनाया जाने लगा। तो और कौन-कौन से महत्वपूर्ण मंदिर हैं? सांची का मंदिर गुप्त काल का प्रारंभिक मंदिर है, छत सपाट है इसमें, ठीक है। एरण का विष्णु मंदिर ये सागर जिले में है, मध्य प्रदेश के। और तिंगवा का विष्णु मंदिर ये जबलपुर में है। ये स्थान भी पूछा जा सकता है कि कहाँ पर है। प्रवेश द्वार में गंगा तथा यमुना वाले यमुना अपने वाहनों के साथ उत्कीर्ण की गई है, ठीक है। नचना कोठार का पार्वती मंदिर ये अजयगढ़ पन्ना में है, मध्य प्रदेश।
और भूमरा का शिव मंदिर ये कहाँ है? सतना में। ये गुप्तकालीन मंदिर हैं सारे। ललितपुर ये झांसी में है, शिखर वाले मंदिर का प्रथम उदाहरण है ये, ठीक है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर ये ललितपुर झांसी में है और इस शिखर वाले मंदिर का प्रथम उदाहरण है ये। और विष्णु का अंकन है इसमें, ठीक है। भीतर गांव का मंदिर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कहाँ है? कानपुर में, और ईंट निर्मित है, प्रथम ईंट निर्मित मंदिर है ये भीतर गांव का मंदिर कानपुर में है और ये शिखर युक्त है। स्तूप की अगर बात करें तो इस काल में स्तूप भी बनाए गए, यानी स्तूप, स्तूप क्या है, जो है इसको कह सकते हैं कि बुद्धकालीन इमारतें या बुद्ध, बुद्ध के जीवन से प्रेरित या बुद्ध की समाधि स्थल भी कह सकते हैं, ठीक है। तो स्तूप सा, सारनाथ का धमेक स्तूप कहाँ है? मूलतः धर्म राज्य के स्तूप, ये अशोक ईंटों से निर्मित है, ये कुमारगुप्त प्रथम के टाइम में इसका निर्माण हुआ। तो कुमारगुप्त प्रथम के टाइम में सारनाथ का धमेक स्तूप बना। और गुफा स्थापत्य की बात करें, यानी इस टाइम में गुफाओं का भी निर्माण हुआ, तो विदिशा के पास उदयगिरी की गुफाएं। और चंद्रगुप्त द्वितीय के विदेश सचिव वीरसेन राव द्वारा निर्मित है ये, ठीक है। और प्रसिद्ध गुफा बारह गुफा है, जिसमें बारह भगवान पृथ्वी का उद्धार करते हुए अंकित हैं। देखिए इसमें महत्वपूर्ण जो गुफाएं हैं वो हैं अजंता की गुफाएं और बाघ की गुफाएं। तो ये पूछा जाता है अजंता की गुफाएं और बाघ की गुफाएं कहाँ से मिलती हैं या कहाँ है इनका अस्तित्व, कहाँ पर है ये अजंता की गुफाएं, तो ये चीज़ ज़रूरी है। तो ये अजंता की गुफाएं कहाँ हैं? औरंगाबाद में। और बाघ की गुफाएं कहाँ हैं? धार, मध्य प्रदेश में। तो ये दोनों चीज़ें आप लोग याद रखिए। प्रारंभिक गुफाएं हीनयान से संबंधित हैं, जिसमें अजंता की जो गुफाएं हैं और बाद की गुफाएं जो है महायान से संबंधित हैं। और बाघ की गुफाएं कहाँ हैं? धार, मध्य प्रदेश। और इसके बारे में आगे भी हम बताएंगे थोड़ा। और, और देखिए सारनाथ की बुद्ध मूर्ति पद्मासन मुद्रा में भी मिलती है। तो ये सारी गुप्तकालीन कुछ स्थापत्य कलाएं हैं और ये मंदिर हैं, इनके स्थान हैं, इनको आप अच्छे से देख लीजिएगा थोड़ा डिटेल में, बाकी और भी हम देखने वाले हैं आगे। चित्रकला की बात करें तो अजंता के जो चित्र हैं, औरंगाबाद जो गुफा जो मिलती हैं, औरंगाबाद से जो गुफाएं, तो पहली दूसरी गुफाएं ये सातवीं शताब्दी और सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी की जो गुफाएं हैं वो गुप्तकालीन है, ठीक है। तो जो सोलहवीं और सत्रहवीं गुफा है अजंता की वो गुप्तकालीन है, ये याद रखना है। अजंता की सोलहवीं गुफा में क्या है? मरणासन्न राजकुमारी का चित्र है, और तो ये याद रखना है। और सत्रहवीं गुफा क्या है? चित्रशाला कही जाती है। यहाँ के अधिकतर चित्र जो है बुद्ध के जीवन की घटनाओं से संबंधित हैं, तो ये याद रखना है। देखिए इसमें याद क्या रखना है, सोलहवीं सत्रहवीं जो गुफा है वो गुप्तकालीन है। अजंता की जो गुफाएं हैं, अजंता की गुफाओं पर जो चित्र बने हैं वो किस चीज़ के बने हैं वो याद रखना है। मरणासन राजकुमारी का चित्र है, बुद्ध के जीवन से जीवन से संबंधित चित्र देखने को मिलते हैं। और सत्रहवीं गुफा जो है चित्रशाला कही जाती है। और बाकी गुफाएं जो हैं अठारह सौ अठारह सौ अठारह ईस्वी में डेंजरफील्ड ने खोज की थी इसकी। और चित्र जो है लौकिक जीवन से संबंधित हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें याद रखनी है, किससे संबंधित है और कौन सी गुफाएँ गुप्त काल से रिलेटेड हैं, तो सोलहवीं सत्रहवीं गुफा। आगे देखते हैं गुप्त काल के जो मंदिर हैं, ठीक है, तो मंदिर को ए शॉर्ट में देख लेते हैं। भूमरा नागौद ये शिव मंदिर है, तिंगवा जबलपुर ये विष्णु मंदिर है, देवगढ़ झांसी ये दशावतार मंदिर है, शिरपुर ये लक्ष्मण मंदिर है, ईंटों का मंदिर है, ठीक है। उदयगिरी का ये विष्णु मंदिर है, भीतरगांव कानपुर ये ईंटों का मंदिर है, सारनाथ ये धमेक स्तूप कहाँ है, सारनाथ में ये ईंटों का बना स्तूप है, ठीक है। और भीतरी गांव का ये ईंटों का मंदिर है। नालंदा बौद्ध विहार ये किसने बनवाया था, ये आपको बताया ही था मैंने, तो ये भी स्थापत्य कला का बहुत ही महत्वपूर्ण अच्छा नमूना कहा जा सकता है स्थापत्य कला का गुप्तकालीन। तो ये कुमार गुप्त के टाइम में बना था, ठीक है। और नागौद खो ये शिव मंदिर है। तो ये सब गुप्तकालीन स्थापत्य कला के महत्वपूर्ण नमूने कहे कहे जा सकते हैं, या बहुत ही स्थापत्य स्थापत्य के हमें अगर जो उसकी स्थापत्य कला को जानना है तो ये सारे उसके प्रमाण हैं। गुप्तकालीन प्रशासनिक कुछ शब्दावलियाँ समझ लीजिए। देखिए प्रशासनिक शब्दावलियों से भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि देश, भुक्ति, विषय, पेठ, ग्राम। तो ये इकाई है जिसको क्रमानुसार हम समझ सकते हैं। सबसे बड़ी इकाई कौन सी थी? प्रशासनिक देश थी। उससे छोटी भुक्ति, यानी देश जो था कई भुक्ति में बटा हुआ था, फिर भुक्ति को विषय में बांटा गया था और विषय को पेठ में और पेठ को ग्राम में। जिसमें देश के जो मुखिया था, यानी देश एक पूरा साम्राज्य कहा जा सकता है, जो गोरना गोपति भी कहते थे। भुक्ति का जो मुखिया था वो उपरिक कहलाता था, विषय का विषयपति कहा जाता था, पेट का पेटपति और ग्राम का ग्रामपति। तो ये इस तरीके से ये क्रम है, याद रखिए। सबसे बड़ी इकाई देश, फिर भुक्ति, फिर विषय, फिर पेट, फिर ग्राम। यहाँ से भी ऐसे भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारा। गुप्त काल से ही विकेंद्रीकरण की प्रवृत्ति बढ़ने लगी थी और इसके बाद ही सामंती व्यवस्था भी, जिसका जो स्वरूप है सामंती व्यवस्था के रूप में हमें बाद में देखने को मिला, विकेंद्रीकरण के परिणाम स्वरूप ही। और गुप्त शासक समुद्रगुप्त कवि, संगीतज्ञ तथा विद्या का प्रेमी था, उसे कविराज की उपाधि प्रदान की गई और स्मिथ महोदय ने उसे भारत का नेपोलियन कहा। और जो है ये सुदर्शन झील के बारे में यहाँ से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। सुदर्शन झील के निर्माण और जीर्णोद्धार से संबंधित विवरण। तो हर शासक के टाइम में इस सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किया गया या कुछ ना कुछ उसमें निर्माण कार्य किया गया। तो किसके टाइम में किस अधिकारी ने कार्य किया, यहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाता है। जैसे चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम में पुष्यगुप्त ने कार्य किया था, अशोक के टाइम में तुषास्प ने कार्य किया था इस झील के जीर्णोद्धार के लिए, और रुद्रदामन के टाइम में सुविशाख ने, और स्कंदगुप्त के टाइम में चक्रपालित ने। तो ये चीज़ हमें याद रखनी है।
ठीक है, तो यहाँ से मिलान करने के लिए पूछ लिया जाता है, तो ये याद रख लेना है। गुप्तों के कार्यकलाप का मुख्य प्रांगण मध्य प्रदेश की उर्वरा भूमि थी। गुप्तों की आरंभिक मुद्राएं उत्तर प्रदेश में ही मिली हैं। गुप्त संभवतः कुषाणों के सामंत थे और गुप्त साम्राज्य के सबसे बड़े अधिकारी क्या होते थे? कुमारामात्य। सबसे बड़े अधिकारी को कुमारामात्य कहते थे। ठीक है, तो कुमारामात्य क्या थे? सबसे बड़े अधिकारी थे। तो आगे इसमें देखिए ये चीज़ भी समझने वाली बात है कि विशेष जो है गुप्त काल में उभरा दूसरा महत्वपूर्ण सामंतिक लक्षण है पुरोहितों और प्रशासकों के क्षेत्र विशेष में कर ग्रहण और शासन करने की रियायत का दिया जाना, जिसे ग्रामदान कहते थे। यानी ग्रामदान दी जाने की व्यवस्था जब शुरू हो जाती है, इस प्रथा का आरंभ सातवाहनों ने दक्कन में किया था और इसके बाद ही सामंती व्यवस्था देखने को मिलती है हमें। गुप्त काल में जो निगम के प्रतिनिधि को नैगम कहा जाता था, ठीक है, और या व्यापारिक संगठन। तो सार्थ क्या था? व्यापारियों का समूह था। सार्थवाह व्यापारिक प्रधान था। तो उस जो सार्थवाह क्या था? व्यापारिक प्रधान था। निगम क्या था? व्यापारिक समिति या संगठन। श्रेष्ठी क्या था? निगम प्रधान था। तो ये भी यहाँ से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। ये फैक्ट, ये जो शब्दावलियाँ हैं वो हम लोग याद रख लेंगे, ठीक है। इसके अलावा गुप्त काल में बटाई पर खेती करने वाले किसान थे, ठीक है, उनको सीरिन कहा जाता था। और नारद तथा पाराशर स्मृतियों में विधवा विवाह का समर्थन मिलता है। गुप्त काल की शिल्पकला का जन्म विशेषतः मथुरा शैली द्वारा स्थापित प्रतिमानों पर आधारित था। गुप्तकालीन नाटकों की दो प्रमुख विशेषताएं थीं, एक तो मुख्यतः प्रेम प्रधान तथा सुकांत होते थे और जो है और इसमें संस्कृत भी सामाजिक स्तर के पात्र संस्कृत बोलते थे, ठीक है। और रामायण तथा महाभारत के अंतिम रूप का संपादन गुप्त काल में ही हुआ था, ये भी इम्पोर्टेंट है। भारतीय ग्रामीण क्षेत्रों ग्राम वृद्ध व मुखिया लोगों का वर्ग था। मेहत्तर क्या था? उत्तर भारतीय ग्रामीण क्षेत्रों ग्राम वृद्ध या मुखिया लोगों का वर्ग था। तो मेहत्तर कौन था? ग्रामीण क्षेत्र के मुखिया को कहा जाता था। और गुप्त काल में चीनी रेशम को चिनांसुक तथा रेशों से निर्मित कपड़ों को दुकुल कहा जाता था। तो रेशम से निर्मित कपड़ों को क्या कहा जाता था? दुकुल। लास्ट में हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा धार्मिक स्थिति, ठीक है। तो गुप्त काल हिंदू धर्म का पुनरुत्थान काल था। यज्ञ का स्थान उपासना ने ले लिया। मूर्ति पूजा हिंदू धर्म का सामान्य लक्षण बन गई। वैष्णव एवं शैव धर्म के मध्य समन्वय स्थापित हुआ। तो इस धर्म में हमें, इस टाइम में हमें क्या देखने को मिलता है कि जो है गुप्त काल के जो शासक थे धर्म सहिष्णु थे, यानी इस टाइम में बहुत ज़्यादा किसी एक धर्म का वर्चस्व नहीं था, सभी धर्मों का समन्वय हमें देख देखने को मिलता है। आ, सारे धर्म यहाँ फलते फूलते दिखाई देते हैं, लेकिन मुख्यतः जो था वैष्णव और शैव धर्म, शैव धर्म ही मुख्य थे, वैष्णव और शैव धर्म।
वैष्णव धर्म को गुप्त काल में राज्याश्रय प्राप्त था, तो वैष्णव धर्म जो था गुप्त काल का मुख्य धर्म था। और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के सिक्के पर परम भागवत खुदा हुआ है। इसके अलावा समुद्रगुप्त के सिक्के पर विष्णु के वाहन गरुड़ की प्रतिमा बनी हुई है। और यहाँ से जो है गुप्त काल में शैव धर्म का भी विकास हुआ था। और कुमार गुप्त के मंत्री पृथ्वी सेन द्वारा शिव मंदिर के लिए दान देने का उल्लेख है। और इस काल में जैन धर्म को भी संरक्षण दिया गया था। कुमार गुप्त के उदयगिरी लेख में इस बात का उल्लेख है कि शंकर नाम के व्यक्ति ने पार्श्वनाथ की मूर्ति स्थापित की, यानी बौद्ध धर्म का भी उल्लेख मिलता है। तो इस तरीके से सभी धर्मों का यहाँ जो है प्रश्रय मिलता हुआ दिखाई देता है। तो इस तरीके से ये सारा जो है गुप्त काल का धार्मिक जीवन अच्छा था। इस टाइम में बहुत ज़्यादा ये बहुत धार्मिक विवाद नहीं थे बहुत ज़्यादा, ठीक है। चलिए इतना ही आज गुप्त काल की हम ये सारी व्यवस्थाएँ देख चुके हैं। इसके साथ ही गुप्त काल हमारा कंप्लीट हो जाता है। बहुत सारे फैक्ट हमने इस वीडियो में देखे। आप सारे वीडियो अच्छे मतलब इस वीडियो को बहुत अच्छे से आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बहुत अच्छे से आपको तैयार करना है। एक बार इसको फिर से सुन लेंगे तो आपको सारे फैक्ट अच्छे से तैयार हो जाएंगे। बाकी पुराना वीडियो मतलब इससे पहले वाला वीडियो भी आप लोग देख लीजिएगा। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you, bye bye. और हाँ, जो है इसके बाद हम लोग आगे भी लगातार बने रहेंगे और आप लोग भी बने रहिए, थोड़ा सपोर्ट करते रहिए। चलिए थैंक यू, बाय बाय.